अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? अच्छा, आज मैं रेडी हो रही हूँ MEHNDI पे जाने के लिए। मेरे देवर की MEHNDI है, हसन के कज़न की शादी हो रही है, जिनके फ़ंक्शंस की मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ। मैंने सोचा मैं रेडी हो रही हूँ, तैयारी कर रही हूँ, तो वीडियो भी आप लोगों के लिए बना लेती हूँ। आप लोग भी देख लेंगे किस तरीके से आप मैनेज कर सकते हो, कैसे तैयारी कर सकते हो। साथ ही इसी वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ एक न्यूज़ भी शेयर की है, तो मेक श्योर वीडियो कंप्लीट देखिएगा, कोई पार्ट स्किप नहीं करिएगा। और एक बहुत ही ज़बरदस्त सा Hair mask भी मैंने शेयर किया है, जो आप किसी भी शादी पे या फंक्शन में जाने से पहले बना सकते हो। आपने एक कप बड़ा वाला भर के पानी लेना है, उसके अंदर एक चमचा आपने अलसी के बीज ऐड करने हैं, यानी कि फ्लैक्स सीड्स। एक चमचा ही आपने इसके अंदर फेनुग्रीक सीड्स ऐड करने हैं, यानी कि मेथी दाना। इसको पकाना है, आपने मीडियम फ्लेम पे पकाना है और इसका जेल बनाना है। इतना जेल बनाना है, इसको इतना गाढ़ा करना है कि वो चमचे से चिपकने लगे, एक जेल फॉर्म में आ जाए। मैं आपको आगे वीडियो में दिखाती हूँ कि किस तरीके से आपने इसको करना है। मैंने इस पॉइंट पे फ्लेम को कर दिया था बंद। अब मैंने चेक किया कि जो जेल है वो चमचे से चिपकने लगा, तो आप गरम गरम फ़ौरन ही इसको छान लो, क्योंकि गाढ़ा होने के बाद फिर ये छनता नहीं है, ठंडा अगर हो जाए तो। इसको मैंने फिर साइड में रख दिया कि ये ठंडा हो जाए, क्योंकि ठंडा होने के बाद थोड़ा सा ये और थिक हो जाता है। थोड़ा आप इसको थिक होने दें, ठंडा कर लें, उसके बाद आप बाकी के इंग्रेडिएंट्स ऐड करें। एक चमचा आपने इसमें दही ऐड करना है, दो चमचा मेयोनीज़, कोई सा भी किसी भी कंपनी का जो भी आपके पास रखा हुआ है। एक चमचा आपने इसके अंदर चावल का आटा या चावल का पाउडर ऐड करना है और साथ में वन टीस्पून आप कोई भी ऑयल ऐड कर लो, हेयर ऑयल जो आप यूज़ करती हो या आपको सूट करता है। मैंने कैस्टर ऑयल डाला है। मिक्स करें। अच्छा, मैंने फिर ब्लेंडर में डाल के इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया ताकि कोई भी लम्स या वो जो गुठलियाँ होती हैं बाकी ना रहें। और जब आप शैम्पू करो तो ईज़िली आपके बालों में से जो है मास्क निकल जाए। थोड़ा सा ये पतला होता है, ऐसा ही होता है। ब्रश की मदद से आप अपने बालों की रूट से लेके एंड्स तक लगाएं, दो घंटे के लिए लगा के छोड़ दें और बालों को फिर शैम्पू कर लें, कंडीशनर अप्लाई करें। जब भी आपको शादी पे जाना है, फंक्शन पे जाना है, कहीं पे भी कोई स्पेशल ओकेजन में जाना है, आप उस दिन ये ज़रूर ट्राई करना। सेम डे पे करना, एक दिन पहले नहीं। और सिंपल अपने साफ़ सुथरे बालों के ऊपर अप्लाई करिएगा, मैले या ऑयल लगे हुए बालों पे आपने नहीं लगाना। और शैम्पू के बाद कंडीशनर लाजमी करना है। इतने मैंने Hair mask लगा के छोड़ दिया। मैंने सोचा मैं आपको अपना Outfit दिखा देती हूँ। यहाँ पे मैं ये पहनने वाली हूँ, ये मुझे मेरी सिस्टर ने दिया था और आज मैं MEHNDI में इसको पहनूंगी। बहुत प्यारा सा खूबसूरत सा कलर और ऐसे ही दुपट्टा है, ऐसे ही इसका प्लेन पजामा है और फुल ये लॉन्ग शर्ट है। बहुत खूबसूरत सूट है, पहन के बहुत प्यारा लग रहा था। और कलर ये मैंने समझे पता नहीं कब पहना था लास्ट टाइम, तो ये मुझे बहुत प्यारा लग रहा था। और इस तरीके से इसके साथ मैंने मैचिंग के इयरिंग्स भी लिए थे, बट ये इयरिंग्स फिर मैंने खैर एंड टाइम पे चेंज कर लिए थे, मैं आपको बताऊंगी आगे क्यों। बट ये इसके साथ बहुत हसीन लग रहे थे, बहुत प्यारे, मैं लेकर आई थी न्यू। मैचिंग के शूज़ मेरे पास ऑलरेडी रखे हुए थे जैकजीज़ के, बिल्कुल न्यू, सम, समझें कि मैं सेकंड टाइम पहनूंगी ये आज MEHNDI पे, बिल्कुल समझें डिट्टो कॉपी सेम कलर। आप देख सकते हो इतने खूबसूरत ये कॉम्प्लीमेंट कर रहे थे Outfit के साथ, बहुत प्यारे लग रहे थे। तो ये मैंने निकाले, साथ में चूड़ियाँ और रिंग्स और वो सब कुछ मैंने निकाल के रखी हुई थी मैचिंग्स।
अब मैंने कहा कि मैं नहा लेती हूँ। नहाने के बाद जो है इतने मेरे बाल ड्राई हों, मैंने अपनी स्किन को डबल क्लेंस किया ओरियोर के डबल क्लेंज़र के साथ। मैंने Skin Polish वगैरह तो सब कल ही कर ली थी। आपने कल वाली वीडियो अगर नहीं देखी है तो देख लीजिएगा, मैं ये वाली वीडियो की बात कर रही हूँ। इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। सब कुछ मैंने कल कर लिया था, Manicure और Skin Polish वगैरह, इसलिए कि मुझे पता था मेरे पास आज टाइम नहीं होगा। आज मैंने सिर्फ डबल क्लेंजिंग की, या आप किसी भी फेस वॉश के साथ या क्लेंजर के साथ अच्छे से अपनी स्किन को क्लेंस कर लो। उसके बाद क्योंकि कुछ घंटों बाद ही मुझे अपना makeup स्टार्ट करना था, दोपहर तो हो ही गई थी। काजिम को स्कूल से लाके मैंने सुला दिया था, इस टाइम वो सो रहा था तो मैंने अपनी बाकी की चीज़ें कर ली थी। अब मैंने कहा थोड़ी देर में इसको लगा के रखती हूँ पाँच मिनट, इतने टाइम में मैं नेल पेंट लगा लेती हूँ। रेड नेल पेंट मैंने निकल लगाई थी क्योंकि मुझे लिपस्टिक भी रेड ही अप्लाई करनी थी। तो इस तरीके से नेल पेंट अप्लाई किया, एक हाथ पे लगाया, एक हाथ मैंने कहा मैं बाद में अप्लाई कर लूँगी। और उसके बाद फेस को वॉश किया, अपनी स्किन के ऊपर अब मैंने सीरम अप्लाई किया। आप कोई भी सीरम लगा सकते हो। देखें जितनी आपकी स्किन फ्रेश होगी, हाइड्रेट होगी, मॉइस्चराइज होगी, उतना ही अच्छा आपका makeup लगेगा, फ्लॉलेस और लॉन्ग लास्टिंग। ठीक है, मैंने यहाँ पे ग्लास स्किन एसेंस अप्लाई किया डर्मकीन का। आप इसकी जगह हाइलुरोनिक एसिड भी लगा सकते हो अगर आपके पास है, क्योंकि अभी मौसम ड्राई है तो हाइलुरोनिक एसिड एक बेस्ट ऑप्शन है। आपकी बेस को बहुत अच्छे से वो फ्लॉलेस और लॉन्ग लास्टिंग और ग्लोइंग करता है। उसके बाद मैंने अपने बाल ड्राई किए और मैं चली गई MEHNDI लगवाने। और यहाँ पे जो है वो मैं अपने नेबर्स में ही MEHNDI लगवा रही हूँ, क्योंकि जहाँ मुझे जाना था लगवाने के लिए वहाँ पे MEHNDI वाली लड़की अवेलेबल नहीं थी। एनीवेज बस मुझे एक साइड पे ही लगवानी थी। मैं वैसे MEHNDI बहुत ज़्यादा नहीं लगवाती क्योंकि जब वो हटती है तो हाथ बहुत ख़राब लगते हैं। तो बस खैर एनीवेज MEHNDI लग गई। शाम का टाइम हो चुका था, I thought अब मैं रेडी हो जाती हूँ। MEHNDI भी मेरी उतर चुकी थी ऑलमोस्ट, चेंज मैंने कर लिया था, काजिम भी सो के उठ चुका था। यहाँ पे मैं हीरा अली का मिस्ट, फेस मिस्ट अप्लाई कर रही हूँ, बहुत ज़बरदस्त है ये। अच्छे से मैंने उसको स्प्रे किया, उसके ऊपर मैंने दो पंप्स हीरा अली का ही ये मॉइस्चराइज़र है वाटर बेस, ये मैं अप्लाई कर रही हूँ। मॉइस्चराइज़र मैं वाटर बेस ही यूज़ करती हूँ हमेशा makeup से पहले, क्योंकि मेरी स्किन बहुत ऑयली है। ऑयली मॉइस्चराइज़र आप लगाते हो, थिक लगाते हो तो स्किन ऑल ऑयल प्रोड्यूस करती है और makeup आपका बहुत ऑयली सा हो जाता है। स्किन मैंने कहा इतने अच्छे मेरे सेट हो जाए इतने टाइम में मैं अपना आई makeup स्टार्ट कर देती हूँ। यहाँ पे मैंने कंसीलर लिया, उसको आंखों के ऊपर अप्लाई किया और फिर फ़ौरन पाउडर से सेट भी कर दिया ताकि आंखों के ऊपर लाइंस ना बने, क्योंकि क्रीम बेस्ड जो प्रोडक्ट्स होते हैं उसके ऊपर लाइन फ़ौरन बन जाती है। मैंने एक छोटे से ब्रश से ब्राउन शेड लिया, ठीक है, उसको मैंने आंखों के कॉर्नर्स पे अप्लाई किया और इनर कॉर्नर पे अप्लाई किया। मुझे आंखों का makeup बहुत सिंपल रखना था क्योंकि मुझे लिपस्टिक जो है वो बोल्ड रखनी थी, डार्क रखनी थी। और बारात के दिन मैंने सोचा हुआ है कि मैं लिपस्टिक बिल्कुल लाइट रखूँगी, आई makeup थोड़ा सा मैं हो सकता है हैवी कर लूँ या स्मोकी आइज़ वगैरह भी कुछ सोचा नहीं है, बट आज के दिन मैंने ये सोचा था कि मेरे Outfit का कलर ऐसा है तो लिपस्टिक मुझे बोल्ड ही रखनी है। मैंने इनर और आउटर कॉर्नर पे ब्राउन शेड लगाया, उसको ब्लेंड किया, बीच में जगह छोड़ दी थी। यहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ ये गोल्डन सा ग्लिटर शेड जो कि मेरे के जो कि मेरे Outfit के साथ बिल्कुल कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, सेम है। हुदा ब्यूटी की पैलेट में यूज़ कर रही हूँ। फिंगर से मैंने अप्लाई किया और बस छोड़ दिया, बस ब्रश लिया उसको थोड़ा सा और इधर से और उधर से मैंने ब्लेंड कर लिया इनर और आउटर कॉर्नर से। एक छोटे से ब्रश के साथ मैंने एक ब्लैक शेड लिया दूसरी पैलेट में से और जैसे हम लाइनर लगाते हैं ना इस तरीके से जस्ट कॉर्नर पे मैंने हल्का सा ब्लैक शेड अप्लाई किया ताकि आंखों में एक डेप्थ आ जाए। यहाँ पे मेरा आई makeup हो गया था, दूसरी आंख का भी हसन पीछे खड़े हुए अपने जूते पॉलिश कर रहे थे। तो फुल ऑन जो शादी वाले घर का माहौल होता है ना, बिल्कुल हमारा वही उस टाइम हुआ हुआ था। लेट हो गया था और मुझे वीडियो भी करनी थी, रेडी भी होना था, काजिम को भी रेडी करना था, तो बहुत टेंशन हुई हुई थी। यहाँ पे मैंने अप्लाई किया प्राइमर और माइसेलर वाटर के साथ मैंने आंखों के नीचे अपना एरिया क्लीन कर लिया ताकि कोई भी आई शेडो वगैरह अगर लगा हुआ है तो सारा क्लीन हो जाए। <clears throat> यहाँ पे मैं लगाने लगी हूँ फाउंडेशन, हुदा ब्यूटी के स्टिक फाउंडेशन और निक्स का ये लिक्विड फाउंडेशन है मेरे पास जो कि ऑलमोस्ट ख़त्म हो गया। इसको मैंने मिक्स करके अप्लाई किया, अच्छे से मैंने ब्लेंड किया और फिर स्पंज के साथ ब्लेंड किया। बहुत ज़बरदस्त जो है वो मेरी फाउंडेशन हो जाती है जब मैं अपनी स्किन को प्रेप अच्छे से करती हूँ। बिल्कुल केक ही नहीं होता, लाइंस नहीं बनती। बस आपने अपनी स्किन को ना makeup से पहले अच्छे से प्रेप करना है। और फिर ये भी डिपेंड करता है कि आप फाउंडेशन कैसे यूज़ कर रहे हो, कौन सी फाउंडेशन यूज़ कर रहे हो। यहाँ पे मैंने कंसीलर लगाया जस्ट थोड़ा सा, क्योंकि इसकी कवरेज बहुत ज़्यादा है टार्ट की कंसीलर की आंखों के नीचे। और ये गोल्डन रोज़ की एक कॉन्टूर स्टिक मेरे पास रखी थी, क्रीम कॉन्टूर स्टिक, इसके साथ मैंने कॉन्टूरिंग की। अच्छा, अगर आपको कॉन्टूरिंग करनी नहीं आती ना तो आप इस तरीके से कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको एक टिप बता रही हूँ। इस तरीके से ब्रश रख के और उसके साथ आप करो, एक अच्छी सी लाइन बन जाती है। अब इसी लाइन को आप करो ब्लेंड, ठीक है, क्योंकि जब आप फाउंडेशन लगाते हो ना तो उसके बाद फेस बहुत बड़ा बड़ा चिट्टा चिट्टा सा लगता है, तो कॉन्टोरिंग जो है ना वो लाजमी होती है। मैं फॉरहेड पे कॉन्टोरिंग नहीं करती क्योंकि स्कार्फ पहनती हूँ, इनर कैप पहनती हूँ, तो उसी से मेरा फॉरहेड हो जाता है कॉन्टोर। तो मैंने बस हल्का सा कॉन्टोर किया था फॉरहेड पे, बाकी चीक्स किए, हल्की सी नोज़ की और नीचे की साइड पे किया, that's it. लेकिन कॉन्टोरिंग करती ज़रूर हूँ। थोड़ी सी मैंने जो है टिंट अप्लाई किया, उसको कॉन्टोर के साथ ही ब्लेंड कर दिया ऊपर की साइड पे। इससे जो है फेस आपका लिफ्ट अप लगता है। और कॉन्टोर टिंट का फ़ायदा ये होता है कि वो लॉन्ग लास्टिंग होता है, जो पाउडर ब्लशेज़ होते हैं वो उड़ जाते हैं। हल्का सा पाउडर लेके बड़े ब्रश के साथ फेस को सेट किया, आंखों के नीचे कंसीलर लगाया था वहाँ लगाया, ताकि फेस के ऊपर लाइंस ना बने। बहुत ज़्यादा पाउडर मैं नहीं लगाती, जितना आप पाउडर लगाओगे उतना ही फेस आपका केकी लगेगा। यहाँ पे हसन हो चुके थे रेडी और उन्होंने मेरा बीपी हाई करना शुरू कर दिया था कि तुम लेट कर रही हो, जल्दी तैयार हो जाओ। यहाँ पे मैंने ऑफ कैमरा लाइनर लगा लिया था, लैशेज़ लगा ली थी, बस मस्कारा लगा रही हूँ और नीचे की साइड पे मैंने हल्का सा ब्राउन शेड आंखों के लगाया था और कुछ भी नहीं किया था, ठीक है।
एक बात है, लेकिन लैशेज़ लगा के आपकी आंखों का जो गेम है ना पूरा चेंज हो जाता है, बहुत प्यारी आंखें लगती हैं। थोड़ा सा मैंने हाइलाइटर अप्लाई किया क्योंकि रात के फंक्शंस में हाइलाइटर बहुत प्यारा लगता है। एक डार्क ब्राउन शेड लेके लिप पेंसिल का मैंने लिप पेंसिल लगाई और फिर मैंने लगाया रेड शेड। ये पाकिस्तानी ब्रांड का ही है, मैं स्क्रीन पे नाम लिख देती हूँ, ये इनके इंस्टाग्राम पेज से आपको मिल जाएगा। मुझे, मैंने सोचा हुआ था कि मैं रेड लगाऊंगी इसके साथ और वो बहुत प्यारा भी लग रहा था। तो ये समझे मेरा makeup हो चुका था रेडी, सारी चीज़ें मैंने कर ली थी। Hijab tutorial मैंने इसलिए शेयर नहीं किया क्योंकि ये सेम Hijab tutorial है, हिजाब स्टाइल है जो मैंने लास्ट टाइम किया था। ये वाली वीडियो आप मेरी जाके देख लो, इसके अंदर मैंने ट्यूटोरियल दिया हुआ है। वीडियो बहुत लंबी हो रही थी, अगर मैं ट्यूटोरियल दे देती तो उस वजह से बस मैंने ट्यूटोरियल नहीं दिया। सिंपल सा तरीका है बहुत, आप ये वाली वीडियो जाके देख लो। अच्छा, इयरिंग्स बहुत प्यारे लग रहे थे लेकिन मुझे लगा कि बहुत हैवी लग रहे हैं क्योंकि मेरी अब बहुत हैवी हैवी पहनने की आदत ख़त्म हो चुकी है। तो खैर मैंने फिर रिप्लेस कर दिए, मैंने कहा किसी और Outfit के साथ काम आ जाएंगे। आ, बाकी जो है वो चूड़ियाँ भी मैंने उतार के वॉच पहन ली और इयरिंग्स फिर मैंने ये वाले पहन लिए। तो बस ये मैंने कर लिया। बाकी न्यूज़ मुझे आपके साथ यहाँ पे एक शेयर करनी है, वो ये कि अगर तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हो तो आपको ऑलरेडी पता चल ही गया होगा दैट कि uh, हम लोग जो है अपना सेकंड चाइल्ड एक्सपेक्ट कर रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये मैंने ऑलरेडी कल इंस्टाग्राम पे शेयर कर दिया था, सोचा अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ भी शेयर कर दूँ। बस दुआओं में बहुत ज़्यादा ख़ास ख्याल रखिएगा और इंशाल्लाह आगे बहुत सारी वीडियोस, बहुत सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो बस ये जी हम फंक्शन में आ चुके थे, फंक्शन एंजॉय कर रहे थे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट फंक्शन है निकाह का, वो लेकिन बहुत सिंपल सा फंक्शन है, तो लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि उसकी भी छोटी सी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करूँ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली को, काजिम को ख़ास याद रखिएगा और इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो ज़रूर करिएगा जहाँ पे मैं स्टोरीज़ लगा रही थी शादी की। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।